राजस्थान में कॉंग्रस सरकार महंगाई से प्रदेश के आम जन को रहत देने के लिए महंगाई राहत कैम लगा रही है इस कैम्प में बजट घूशना के अनुसार 500 रुपे में रसोई गैस सिलेंडर उपलब्ध कराने की गरंटी दी जा रही है कैम्प में इंद्रा गांधी गैस सिलेंडर सबसिदी योजना के लिए रेजिस्ट्रेशन किये जा रही है सरकार इस योजना के तहट 76 लाग परिवारों को सिरफ 500 रुपे में गैस सिलेंडर देने का प्रचार पसार पूरे देश में कर रही है ऐसे में हम आपको यहां बताएंगे 500 रुपे में गैस सिलेंडर से जुड़ी 5 बड़ी बाते गहलोज सरकार महंगाई रहत कैम्प के जरिए 500 रुपे में गैस सिलेंडर देने की गैरंटी दे रही है इसके लिए इंद्रा गांधी गैस सिलेंडर सबसिदी योजना में रेजिस्ट्रेशन किया जा रहा है रेजिस्ट्रेशन के बाद उपभोगता को 1150 रुपे से अधिक कीमत वादा गैस सिलेंडर सिरफ 500 रुपे में मिलेगा इस योजना से 76 लाग परिवारों तक महेंगाई से रहक पहुंचाने का दावा किया जा रहा है गैस सिलेंडर लेते समय आपको ओइल कंपनी की ओर से निरधारत गैस सिलेंडर की पूरी राशी का भुकतान करना होगा गैस कंपनी की सामान्य दरें चाहे 1150 रुपे प्रती सिलेंडर हो या इस से जादा हो योजना की तहट 500 रुपे ही आपको लगेंगे खाते में सबसिटी के रुपे आने के बाद ग्रहक को 500 रुपे में सिलेंडर मिलेगा एक महीनी के अंदर ग्रहक की ओर से दी गई राशी में से 500 रुपे कम करके बागी राशी सबसिदी के रूप में जनाधार सिलेंग बैंक खाते में अपने आप आईगी सरकार की ओर से आशवासन दिया गया है कि अगर एक महीने में आपको सबसिदी नहीं मिलती है तो आप हेल्प लाइन नंबर 181 पर फोन कर जानकारी ले सकते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं